Hello everyone, welcome to my YouTube channel Tansh Crochet Creations. Friends, winter season start हो चुका है तो कान्हा जी के लिए कुछ डिफरेंट बनाएंगे। आज हम Hoody wali choli बनाना सिखाएंगे कान्हा जी के लिए। फ्रेंड्स, ये मैं थ्री और फोर नंबर कान्हा जी के लिए बना रही हूँ। आप किसी भी साइज़ में ये चोली बना सकते हैं। ये मैंने टू प्लाई का वूल लिया है और इसे मैं डबल करके यूज़ करूँगी। अगर आप मोटी वूल ले रहे हैं तो आप सिंगल वूल से बनाएं। अगर आपके पास भी पतला वूल है तो उसे आप इस तरह से डबल कर लें। ये मैं डबल करके बनाऊंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये मैं थ्री फोर नंबर कान्हा जी के लिए बना रही हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले हमें देखिए स्लिप स्टिच लगा के चेन लेनी है। ये हमने स्लिप स्टिच लगा लिया। अब यहाँ पे हम चेन लेनी स्टार्ट करेंगे। One two three four five six, ये हमने सिक्स चेन ले ली। फ्रेंड्स, आप ज़ीरो वन और टू नंबर कान्हा जी के लिए बना रहे हैं तो इसमें फोर या फाइव चेन्स लेंगे। ये हम पहले हुडी बनाएंगे, हुडी से स्टार्ट कर रहे हैं तो इसलिए मैंने कम चेन ली है। और इससे ज़्यादा बड़े कान्हा जी के लिए बनाएंगे तो इससे ज़्यादा चेन हमें लेनी होंगी। टू या थ्री चेन्स आप हर साइज़ के कान्हा जी के ऊपर ले सकते हैं। बाकी आप एक बार ये चेन लेके हेड से, कान्हा जी के हेड से मेज़रमेंट ले लें ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। फ्रेंड्स, सिक्स चेन लेने के बाद हम टू चेन एक्स्ट्रा लेंगे, वन टू। अब ये देखिए जो हमारी थर्ड चेन है इससे हम डबल क्रोशे बनाना स्टार्ट करेंगे। ये सभी चेन्स में हम वन वन डबल क्रोशे बना लेंगे। तो ये देखिए इस तरह से डबल क्रोशे बनाने के बाद हमारे पास one two three four five six और सेवन डबल क्रोशे आए हैं। जो टू चेन हमने ली थी ये भी हमारी डबल क्रोशे बन जाएगी। तो ये हमारे टोटल सेवन डबल क्रोशे हो गए। अब इसके बाद फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, ये हम हुडी बना रहे हैं तो ये हमें यू शेप में बनानी है। तो इसी तरह से अब हम वर्क करेंगे। ये देखिए जो लास्ट हमारी चेन है जिसमें हमने ये लास्ट डबल क्रोशे बनाया है, इसके अंदर से अब हमें थ्री टाइम्स डबल क्रोशे और बनाने हैं। ये देखिए वन, देखिए टू, और ये लास्ट हमारा थ्री। ये मैंने थ्री डबल क्रोशे और बना लिए, यानी कि टोटल हमारे लास्ट स्टिच में फोर डबल क्रोशे आ जाएंगे। वन हमने एट जो हमने बनाए थे, फिर थ्री मैंने एक्स्ट्रा बनाए हैं। अभी देखिए जितनी हमारे पास चेन्स हैं इन सभी में हम फिर से वन वन डबल क्रोशे बना लेंगे।
वन टू थ्री फोर, ये फाइव और ये लास्ट सिक्स। ये जो लास्ट वाली हमने जो टू चेन ली थी वो वाली, ये लास्ट हमारी सिक्स। तो ये अब हमारे पास देखिए टोटल कितने डबल क्रोशे हो गए, one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen. ये टोटल हमारे पास सिक्सटीन डबल क्रोशे हो गए। अब ये देखिए इसी तरह से अब हम इसे टर्न कर लेंगे, थ्री चेन लेके, थ्री चेन लेके अब हम इसे टर्न कर लेंगे। और ये देखिए नेक्स्ट चेन में जाएंगे, फिर से डबल क्रोशे बनाएंगे, फिर से नेक्स्ट चेन में जाएंगे, फिर डबल क्रोशे। सभी चेन्स में हम इसी तरह से वन वन डबल क्रोशे बनाते हुए ये सेकंड राउंड कंप्लीट करेंगे अपना। इसमें हम कुछ भी इंक्रीज़ नहीं करेंगे यहाँ पे। तो ये देखिए इस तरह जब हम सभी चेन्स में वन वन डबल क्रोशे बनाएंगे तो ये हमारा यू शेप में आना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये हमारा हुड्डी का लुक आना शुरू हो जाएगा यहाँ पे। ये हमारा लास्ट डबल क्रोशे। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारा हुड्डी का लुक आ जाएगा। ये देखिए बहुत सिंपल है, बहुत इजी है और बनने के बाद ज़रूर आपको पसंद आएगी। देखिए कितनी प्यारी हुड्डी हमारी बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स यहाँ पे अब इसके बाद वन चेन लेंगे, टर्न करेंगे। अब देखिए सभी चेन्स में मैं वन वन सिंगल क्रोशे बनाऊंगी। अगर आपको और इससे बड़ी हुड्डी बनानी है तो आप यहाँ पे डबल क्रोशे बनाएं और बड़े साइज़ के कान्हा जी के लिए बना रहे हैं तो इसी में आप डबल क्रोशे की रोज़ बढ़ा सकते हैं। और फिर आप कान्हा जी के सिर पे माप के देख लीजिए आपको कितनी हुड्डी बनानी है। मैं थर्ड रो में यहाँ पे सिंगल क्रोशे ही बनाऊंगी क्योंकि ये थ्री और फोर नंबर कान्हा जी के लिए फिर ज़्यादा बड़ी हो जाएगी अगर हम इसमें डबल क्रोशे बनाएंगे तो। इस तरह से मैंने सभी चेन्स में वन वन सिंगल क्रोशे बना लिया।
ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी हुड्डी बिल्कुल बनकर तैयार है। अब हम इसके नीचे चोली बनाना स्टार्ट करेंगे। चोली बनाने के लिए यहाँ से हम थ्री चेन लेंगे, वन टू थ्री। ये देखिए थ्री चेन ले ली हमने और टू चेन एक्स्ट्रा लेंगे, वन टू। अब ये देखिए जो हमारे पास यहाँ पे डबल क्रोशे है, इसके अंदर हम डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर से हम टू चेन लेंगे। अब ये देखिए नेक्स्ट जो डबल क्रोशे है यहाँ पे हम फिर से डबल क्रोशे बनाएंगे इस तरह से। ये हम फ्रंट साइड पे वर्क कर रहे हैं। ये देखिए इस तरह से ये हमारी हुड्डी है और ये जो हमारा ओपन पार्ट था वहाँ पे अब हम ये वर्क स्टार्ट कर रहे हैं। फिर से टू चेन लेंगे और ये देखिए नेक्स्ट डबल क्रोशे में फिर से हम डबल क्रोशे बनाएंगे। फिर से टू चेन लेंगे, डबल क्रोशे में डबल क्रोशे बनाएंगे, वन टू थ्री फोर। और ये फिर से टू चेन लेंगे और ये अब जो स्टार्टिंग में हमने चेन ली थी इस वाली चेन में हम लास्ट अपना डबल क्रोशे बनाएंगे। तो ये हमारे पास टोटल फाइव होल्स आ जाएंगे इस तरह से। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स, ये वर्क हमने इधर किया है जहाँ पे हमारी हुड्डी है। ये नेक आएगी, हमारी नेक पार्ट स्टार्ट हो जाएगा यहाँ से और ये अब इसके नीचे हमारी चोली बननी स्टार्ट हो जाएगी। फिर से हम देखिए थ्री चेन लेंगे, वन टू थ्री। अब हम टर्न करेंगे इस तरह से। अब ये जो हमारे पास होल्स हैं इनमें हमें डबल क्रोशे बनाना है, वन और ये टू। और ये जो फर्स्ट हमने थ्री चेन ली थी ये भी हमारी डबल क्रोशे काउंट होंगी। तो ये टोटल वन होल में हमारे पास थ्री डबल क्रोशे आ गए। और फिर से नेक्स्ट होल में जाएंगे, फिर से हम थ्री डबल क्रोशे बनाएंगे, वन टू और ये थ्री। फिर से नेक्स्ट होल में जाएंगे, फिर से हम थ्री डबल क्रोशे बनाएंगे, वन टू और ये थ्री। फ्रेंड्स इसी तरह लास्ट तक हम सभी होल्स में थ्री थ्री डबल क्रोशे बना लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, सभी चेन में थ्री थ्री डबल क्रोशे बना लिए हैं और फिर से हम थ्री चेन लेंगे और फिर से टर्न कर लेंगे।
ये देखिए सेम स्पेस में हम वन डबल क्रोशे बनाएंगे। नेक्स्ट चेन में जाएंगे, फिर से हम डबल क्रोशे बनाएंगे, फिर से दोबारा से सेम स्पेस में डबल क्रोशे बनाएंगे। यानी कि सभी चेन में इस राउंड में हम टू टू डबल क्रोशे बना लेंगे। देखिए वन डबल क्रोशे और सेम स्पेस में टू डबल क्रोशे। इसी तरह हम ये पूरा राउंड अपना कंप्लीट कर लेंगे। फ्रेंड्स ये राउंड कंप्लीट हो गया। तो इस राउंड में हमारे पास टोटल थर्टी डबल क्रोशे आए हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास फाइव होल थे, तो फाइव में थ्री थ्री बनाए, फिफ्टीन फिफ्टीन का हमने डबल डबल कर लिया, थर्टीन डबल क्रोशे आए हैं। अब यहाँ पे हम स्लीव्स डिवाइड करेंगे। स्लीव्स डिवाइड करने के लिए हम थर्टी को फ्रंट, स्लीव, बैक और फिर स्लीव और फिर फ्रंट, इस तरह से अपने स्टिचेस हम डिवाइड कर लेंगे। तो मैंने थर्टी को इस तरह से डिवाइड किया है। देखिए यहाँ पे मैं हाफ डबल क्रोशे बनाऊंगी, टू चेन लेके टर्न कर लेंगे। ये हमारा वन हाफ डबल क्रोशे, ये हमारा सेकंड और ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ। ये मैंने इस तरह से फाइव फ्रंट के लिए ले ली। मैं यहाँ पे टू चेन ले लूँगी ताकि हमारी स्लीव डालने में कोई प्रॉब्लम ना हो, इसलिए यहाँ पे टू चेन हम ले सकते हैं, स्किप भी कर सकते हैं आप। उसके बाद वन टू थ्री फोर मैं यहाँ पे स्किप करूँगी स्लीव के लिए, वन टू थ्री फोर, और फिफ्थ चेन में से मैं स्टार्ट करूँगी। ये हमारा बैक पोर्शन आएगा। बैक के लिए अब मैं यहाँ पे ट्वेल्व डबल क्रोशे बनाऊँगी। फिर से ये ट्वेल्व डबल क्रोशे बनाने के बाद, सॉरी हाफ डबल क्रोशे, फिर फोर स्किप करूँगी स्लीव के लिए, और फिर उसके बाद मैं जैसे ये फाइव बनाई थी यहाँ पे फिर से फाइव हाफ डबल क्रोशे बना लूँगी। तो ये हमारी स्लीव्स डिवाइड हो जाएंगी। फ्रेंड्स ये करके मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारी चोली की शेप आएगी। अब इसके बाद हम लास्ट राउंड बनाएंगे फिनिश करने के लिए। वन चेन लेंगे, टू चेन लेंगे, टर्न कर लेंगे और फिर से हम देखिए सभी चेन्स में one one half double crochet बना लेंगे। देखिए जो हमने टू चेन ली है यहाँ पे भी वन हाफ डबल क्रोशे बना लेंगे और उसके बाद जितनी भी हमारी चेन्स हैं सभी के अंदर हम one one half double crochet बनाते हुए इस राउंड को कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से ये लास्ट राउंड बनाने के बाद जो हमने स्टार्ट किया था यहाँ पे स्लिप स्टिच लगा के वन चेन लेके धागा कट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स ये हमारी इस तरह से Hoody wali choli बनकर तैयार है। इसकी बाउंड्री बनाएंगे अब हम।
ये देखिए फ्रेंड्स, बाउंड्री बनाने के लिए हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। ये जो हमने यहाँ पे हाफ डबल क्रोशे बनाया है, ये आप किसी भी कलर से बना सकते हैं या जिस तरह की आप ड्रेस बना रहे हैं सेम कलर लेके आप उससे बना सकते हैं बाउंड्री। ये मैंने देखिए वन सिंगल क्रोशे और सेम स्पेस में फिर से वन सिंगल क्रोशे, ये टू सिंगल क्रोशे हो गए। नेक्स्ट डबल क्रोशे पे जाएंगे, फिर से देखिए वन और ये टू, फिर से नेक्स्ट डबल क्रोशे पे जाएंगे वन टू, ये देखिए नेक्स्ट डबल क्रोशे पे जाएंगे फिर से वन टू। ये जो होल वाला डबल क्रोशे था यहाँ पे भी हम टू सिंगल क्रोशे बना लेंगे। अब ये जो चेन वाला स्पेस है यहाँ पे हम वन वन सिंगल क्रोशे बनाएंगे। देखिए वन वन वन, ये इसी तरह से सभी चेन में ये हुड्डी वाला जो एरिया है यहाँ पे हम वन वन सिंगल क्रोशे बनाएंगे। फिर यहाँ पे आते हुए वापस हम जो चोली वाला स्पेस है इस पे हम टू टू सिंगल क्रोशे बनाते हैं। चलिए कंप्लीट करके नेक्स्ट देखते हैं फिर। ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से बाउंड्री कर ली है और आप देख सकते हैं ये हमारी Hoody wali choli कितनी प्यारी बनकर तैयार हुई है। आप चाहें तो आप ये जो होल्स हैं यहाँ पे चेन डाल सकते हैं, क्रोशिया से चेन बना के इस तरह चेन डाल सकते हैं। तो यहाँ पे ये नोट लग जाएगी तो ये बिल्कुल फिक्स हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये इसमें चेन डाल सकते हैं और यहाँ पे इस तरह से ये नोट लग जाएगी। और ये हमारी देखिए कान्हा जी की Hoody wali choli बिल्कुल रेडी है। फ्रेंड्स, आपको ये कान्हा जी की Hoody wali choli कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.